कॉंग्रिस हमेशा से हिंदू विरोधी रही है लेकिन हिंदू क्यूं कॉंग्रिस विरोधी नहीं होते शायद वो नहीं समझते कि कॉंग्रिस ने क्या हिया आपको साल दर साल का भ्योरा देते हुए बताएंगे कि कैसे कॉंग्रिस ने हिंदू का मसाग बना दिया 1950 में आया आर्टिकल 25 कौविस 1950 में आर्टिकल 25 को लेकर आई जिससे धर्म परिवर्तन को मानिता दे दी गई और सबसे जादा किसका धर्म परिवर्तन हुआ ये सब जाती है लेकिन ये तो सिर्फ शुरुवात थी नेरों 1950 में आर्टिकल 28 लेकर आए और हिंदुों से धार्मिक शिक्षा का हक चीव लिया लेकिन आर्टिकल 30 के तहर्ट अल्प संगिक अपनी धार्मिक शिक्षा दे सकते हैं धार्मिक शिक्षा के बाद निशाने पर थी धार्मिक संस्थाए 1951 में HRCE Act 1951 में हिंदू Religious and Charitable Endowment Act ने कराए उन्होंने कारण दिया कि बड़े मंदिरों का रख रखाफ सही से हो सके लेकिन इसकी आर्ड में कबजे कर लिये जिसके तहर्ट में मजुद बड़े-बड़े मंदिरों का फ्रवन सरकार ने अपने हाथों में ने लिया लेकिन आर्फ संककों के लिए इन्होंने परसनल लॉबोर्ट को बिलकुल हाथ नहीं लगाया मतलब एक ही है देश में एक जाती कद सविधान कानून से और दूसरी अपने धर्म के कानून के हिसाब से और आज भी यूरिपॉम सिबिल कोर्ट से कतराते हैं कॉंग्रेस ने लगाई आरक्षिन की आग कॉंग्रेस आरक्षिन लेकर आई जिससे हिंदूों को बाटने का काम किया गया जिससे सबसे बड़ा नुकसान हिंदूों को हुआ आरक्षिन की देश में जरूरत थी लेकिन मकार कॉंग्रेसी इस यूज़ना को 10 साल लागू करने की बजाए इसे बढ़ाते चले गए और ना ही इससे लोगों को सशक्त बना पाए जबकि लोगों को इसकी लत लगा दी गए इंद्रा का कारेकाल मतलब की हिंदू बहुसंग्यक होते हुए भारत हिंदू देश नहीं कहलाया जा सकता जबकि आप हमारे आसपास देखेंगे तो सभी मज़भी देश है लेकिन हिंदूों के लिए कोई देश नहीं बचा इसके बाद हिंदूों के कानूनी अधिकार और इतिहास निशाने पर थे 1991 में पूजा स्थल कानून 1991 में कॉंग्रेस ने पूजा स्थल कानून बनाया जो बेहत हिंदू गिरोधी कानून था क्योंकि इस कानून के तहाइत हिंदू, सीख और जैन मुगलों के कबजे से मंदिरों को छोड़ाने के लिए लड़ाई ही नहीं नड़ सकते उनके पास दलीज सुनने का कोई कानूरी अधिकार ही नहीं छोड़ा गया हमने लाखों मंदिर और उनका इतिहास खो दिया 1992 माइनॉरिटी कमीशन एक, कॉगर्स ने अलब संकिक आयोग अधिनियम बनाने के बाद अलब संकिक आयोग बना दिया ऐसा करके कॉगर्स ने धर्म विशेश के लोगों को स्पेशल दर्जा तो दिया ही हिंदू को बाट दिया, जिसके तैट सरकार की हर योश्टा का सबसे ज़ादा फाइदा धर्म विशेश के लोगों को ही मिलता है जिससे कॉगर्स ने साथ को भी मान दिया और नाठी को भी नहीं तूपने दिया मतलब साथ है, हिंदू को भी बाट दिया और धर्म विशेश की लोगों को भी खुश कर दिया जब देश स्टेकुलर बना दिया तो मेजॉरिटी और माइनॉरिटी की जरूरत ही क्या थी 1995 में वक्फ बोर्ट कानूर बनाकर कॉंग्रिस ने एक और महापाप किया वक्फ बोर्ट को आसे मी शक्ति रेदी गई, आसे थी ये है कि वक्फ बोर्ट किसी भी संपत्ती पर डावा कर दे तो कोड से भी कोई मदद नहीं मिलेगी रेलबे और रख्षा के बाद संपत्ती के मामले में वक्फ बोर्ट देश में तीसरे स्थान पर पहुँच गया है अब सिर्फ एक आखरी बार बचा था, वो वार था राव सेतु एफिडेविट राम सेतु एफिडेविट बनाया हिंदों ने फिर 2004 में कॉंग्रेस को चुन लिया तो कॉंग्रेस ने इसका इनाम देवी हुए राम सेतु एफिडेविट बनाया और भगवाश श्री राम के अस्थितु को ही नकार दिया और काल्पनिक बताया आस्ता और धर्म पर वार करने के बार अब कॉंग्रेस ने हिंदों को ही बदनाम करने का प्लैन बना लिया 2009 में हिंदू आतंगबादी घोशित 2009 में फिर से हिंदू ने कॉंग्रेस को चुना तो उसके मतले में कॉंग्रेस ने हिंदों को ही टेरर घोशित कर दिया कॉंग्रिस ने बहुत ही चालाकी से एक एक कर हिंदों के धर्म अधिकारों और शिक्षा के अधिकार को छीन लिया लेकिन हिंदू फिर भी कॉंग्रिस को नहीं समझ पाया और इंजेब ने हिंदों को खतम करने के लिए तलवार का इस्तमाल किया तो कॉंग्रेस ने हिंदों को खतम करने के लिए समिधान का इस्तमाल किया फिर में कोवेसी बोल रहे है कि लोगतंतर खतब हो रहा है जब कि लोगतंतर नहीं हिंदू और हिंदुत्व खतब हो रहा है